निज भाषा उन्नति अहै, निज भाषा उन्नति अहै, सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिय को सूल। हिंदी दिवस की हार्दिक बधाई। 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत उन्नीस सौ उनचास से हुई थी। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की संविधान सभा ने हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया था। हिंदी भाषा के प्रचार एवं प्रसार के लिए प्रतिवर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। इसी संबंध में आज मैं आदरणीय योगेंद्र यश जी की कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। इसमें देश की मिट्टी की, इसमें देश की मिट्टी की खुशबू सी महकती है, देश प्रेम की भावना इससे और ज़्यादा निखरती है। शब्द शब्द में इसके जैसे एक सम्मान झलकता है, वीर सपूतों की वाणी में इससे जोश उगलता है। वीर रस श्रृंगार रस, वीर रस श्रृंगार रस, सारे रसों की ताकत है। इंग्लिश विंग्लिश जो भी बोलो, हमें इसी की आदत है। हम भारत के लाल सदा, हम भारत के लाल सदा, इसको अपनाते आए हैं। बचपन से ही हमें राष्ट्र के लिए सिखाते आए हैं। बचपन से ही हमें राष्ट्र के लिए सिखाते आए हैं। वर्णमाला को सीखा है हमने बचपन के खेलों में, कैसे भूलें इसके दिन हम दुनिया के झमेलों में। ये संस्कृति बनी हुई है, ये आधार ज़रूरी है, इसके अवरोध कई बने, इसमें अवरोध कई बने, इसमें सुधार ज़रूरी है। भारत माता के माथे की बिंदी है, भारत माता के माथे की बिंदी है, राष्ट्रवाद के लिए ज़रूरी हिंदी है, राष्ट्रवाद के लिए ज़रूरी हिंदी है। धन्यवाद।